आज की इस वीडियो में हम लोग पॉलिटिकल साइंस के चैप्टर नंबर वन का very very important subjective questions करने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो पर कंप्लीट बने रहिए। देखिए, हमारा जो पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर नंबर वन है, इसका नाम है शीत युद्ध का दौर। और यहाँ पर मैं आप लोगों को जितना Subjective क्वेश्चंस कराऊंगा आप लोग इतना कर लीजिए, इससे बाहर आप लोगों का कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि शीत युद्ध का मतलब क्या होता है। और ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि शीत युद्ध का अर्थ बताइए, या फिर शीत युद्ध क्या है, या फिर शीत युद्ध से आप क्या समझते हैं। तो भाई ये जो क्वेश्चन है देखिए इसको, देखिए शीत युद्ध जिसको हम लोग इंग्लिश से बोलते हैं कोल्ड वार, ठीक है, वार यानी युद्ध और कोल्ड यानी ठंडा, यानी ठंडा ठंडा युद्ध जो होगा उसको हम लोग बोलेंगे शीत युद्ध। देखिए एक्चुअल में इसका आंसर, इसका जो डेफिनेशन होगा क्या होगा, बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर ठंडा के दिन में जो युद्ध होता है उसको हम लोग ठंडा युद्ध बोलेंगे, तो ऐसा नहीं है भाई, ऐसा मत लिखिएगा एग्जाम में। क्या होता है इसका एक्चुअल में आंसर, इस बात को समझिए। देखिए मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर उन्नीस सौ पैंतालीस तक हमारा क्या होता है, दूसरा विश्व युद्ध चलता है। उन्नीस सौ पैंतालीस में जब हमारा दूसरा विश्व युद्ध खत्म होने ही वाला होता है तो वहीं से शीत युद्ध आरंभ हो जाता है। एक्चुअल में दो महाशक्ति, एक तो हमारा संयुक्त राज्य अमेरिका और एक हमारा सोवियत संघ, इन दोनों में इस प्रकार का मतलब टकराव होता है कि लगता है कि युद्ध होकर रहेगा, लेकिन वास्तव में किसी भी प्रकार का कोई युद्ध नहीं होता है, ठीक है, इसी को बोला जाता है शीत युद्ध। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है, आप लोग देख सकते हैं क्या है इसका आंसर कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद संयुक्त राज्य अमेरिका तथा सोवियत संघ के बीच ऐसी स्थिति बन गई थी कि लग रहा था कि युद्ध होकर रहेगा, परंतु वास्तव में कोई युद्ध नहीं हुआ। शीत युद्ध को कोल्ड वार यानी कि ठंडा युद्ध भी कहा जाता है। बस नोट कर लीजिए इसको आप लोग, चाहे तो आप और लंबा चौड़ा करके लिख सकते हैं कि उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर उन्नीस सौ पैंतालीस तक हमारा दूसरा विश्व युद्ध चलता है। दूसरा विश्व युद्ध जैसे ही खत्म होता है, सोवियत संघ और अमेरिका दो महाशक्ति के रूप में उभरता है और दोनों के बीच ऐसा स्थिति बन जाता है कि लगेगा कि अब युद्ध होकर रहेगा, लेकिन वास्तव में युद्ध नहीं होता है। सभी आदमी डर के रहते हैं कि भाई अब युद्ध होगा, अब युद्ध होगा, अब युद्ध होगा, लेकिन वास्तव में युद्ध नहीं होता है। तो इस प्रकार से आपको लिखिए, आप लोगों का काम बन जाएगा, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन क्लियर। आगे देखिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट भाई, नोट करिए कि शीत युद्ध के उदय के कारण बताइए कि शीत युद्ध का क्या मतलब जो शीत युद्ध हुआ था इसका क्या कारण है कि शीत युद्ध हुआ, या फिर इसका जो क्वेश्चन पूछने का जो तरीका होगा कुछ इस प्रकार से हो सकता है कि शीत युद्ध के कारणों का वर्णन कीजिए, या तो ऐसे पूछा जाए या फिर ऐसे पूछा जाए, दोनों का मतलब एक ही हो जाएगा। तो शीत युद्ध के कारण निम्नलिखित है भाई, देख लो एक करके बात करते हैं। पहला पॉइंट क्या है कि रूस और अमेरिका के विचार और सिद्धांत एक दूसरे के विपरीत थे। अमेरिका पूंजीवादी विचारधारा पर जोर दे रहे थे, जबकि रूस साम्यवादी विचारधारा पर जोर दे रहे थे। देखो भाई, यहाँ पर आप रूस के जगह पे चाहे तो आप सोवियत संघ भी यहाँ पर लिख सकते हो, यहाँ पर आप सोवियत संघ भी लिख सकते हो, ठीक है, सोवियत संघ भी लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। रूस भी लिख सकते हो और सोवियत संघ भी लिख सकते हो, कोई इशू नहीं है।
यहाँ पर यहाँ पर बोला क्या जा रहा है, देखिए इसका जो पहला जो मेन जो कारण है क्या है, यहाँ पर जो शीत युद्ध हो रहा था हमारा, एक तो हमारा सोवियत संघ और एक हमारा अमेरिका के बीच में हो रहा था, ये आपको पता है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इन दोनों का जो विचारधारा था, इन दोनों का जो सिद्धांत था, दोनों भाई अलग अलग था। अमेरिका जो था वह पूंजीवादी विचारधारा को मानता था और जो सोवियत संघ था ये तो साम्यवादी या फिर समाजवादी विचारधारा को मानता था। तो दोनों के बीच का ये मतलब टकराव था, दोनों के बीच में मतभेद था कि एक मतलब पूंजीवादी मान रहा है, एक साम्यवादी मान रहा है। तो ये पहला कारण हो गया, इसको आप लोग नोट करिएगा। आगे चलते हैं, आगे देख लीजिए। देखिए आपको रटना नहीं है, मैं जो बता रहा हूं इसको सुनिए समझिए और भाई खुद से लिखिए। रटिएगा तो जिंदगी में कुछ नहीं होगा, अगर आर्ट्स में अगर आप लोग रटते हैं भाई तो नहीं होगा। इसके बाद देखो यहाँ पर अगला क्या है कि रूस ने अमेरिका में भी साम्यवादी प्रचार करना शुरू कर दिया था तथा अमेरिका इसके विरोध में था, वह पूंजीवादी विचारधारा का समर्थन करता था। देखो भाई यहाँ पर रूस क्या करने लगा, सोवियत संघ क्या करने लगा कि अमेरिका जा जाकर साम्यवादी विचारधारा या फिर समाजवादी विचारधारा का प्रचार प्रसार करना शुरू कर दिया। लेकिन आपको पता है कि अमेरिका कौन सी विचारधारा को मानता था, पूंजीवादी। तो बस यहाँ से और टकराव हो गया कि तुम मेरा देश आके काहे तुम साम्यवादी का प्रचार करेगा, ये एक बात हो गया। इसके बाद देखिए अगला है कि रूस ने याल्टा समझौते का पालन करने से इनकार कर दिया। जो याल्टा समझौता आया था इसको भी रूस ने नहीं माना, यह भी कारण बना शीत युद्ध का। आगे देखिए जो अगला पॉइंट है क्या है कि सोवियत संघ जब एक शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में उभरा तो अमेरिका को यह बर्दाश्त ना हुआ। जाहिर सी बात है भाई, आपका मान के चलिए दुकान है, आप दुकान चला रहे हैं, अच्छा खासा बेच रहे हैं, लेकिन आप ही के बगल में कोई दुकान खोल के अगर बैठ जाएगा और जो आपके बगल में दुकान खोला अगर उसका ज्यादा बेचाएगा तो भाई जाहिर सी बात है कि आपको बुरा लगेगा। तो यही बात यहाँ पर अमेरिका को भी हो गया। अमेरिका पहले था महाशक्ति, जब सोवियत संघ भी महाशक्ति के रूप में उभरा तो अमेरिका को खराब लगा, बर्दाश्त नहीं हुआ। बस ये एक बात हो गया। आगे चलिए, सोवियत संघ का बिना जरूरत के ईरान में हस्तक्षेप करना, सोवियत संघ का बिना जरूरत के ईरान में हस्तक्षेप करना, इसने क्या किया, बिना कोई ऐसा जरूरी नहीं था लेकिन ईरान में हस्तक्षेप कर देता है। टर्की राज्य में सोवियत संघ का खुले तौर पर हस्तक्षेप करना, जो टर्की राज्य था उसमें भी सोवियत संघ ने हस्तक्षेप किया, यह भी एक बात हो गया। यूनान में साम्यवादी विचारधारा का प्रचार और प्रसार करना, यूनान में भी जो समाजवादी या फिर जो साम्यवादी विचारधारा है इसका प्रचार प्रसार होने लगा। आगे चलिए, बाल्कन समझौते की सोवियत संघ द्वारा उपेक्षा किया जाना, जो बाल्कन समझौता था ना, सोवियत संघ ने इसका भी उपेक्षा किया। एक कारण अमेरिका का परमाणु कार्यक्रम भी बना, एक कारण क्या था, परमाणु कार्यक्रम था अमेरिका का, ये भी कारण बना। विश्व स्तर पर एक दूसरे का परस्पर विरोधी प्रचार करना, मतलब कभी सोवियत संघ प्रचार करते हैं तो कभी अमेरिका प्रचार करते हैं, मतलब एक दूसरे के विरोधी। सोवियत संघ अमेरिका का दोष दे रहे हैं, अमेरिका सोवियत संघ का दोष दे रहे हैं, मतलब इस प्रकार का यहाँ पर होने लगा। इसके बाद भाई देखो आगे क्या है, बर्लिन विवाद भी इसकी एक वजह रहा है, जो बर्लिन का दीवार का जो घटना था। वीटो पावर का बार बार रूस द्वारा उपयोग करना, देखो भाई जो वीटो पावर था ना रूस उसका बार बार प्रयोग करता था। और इसके लिए मैंने देखिए वीटो पावर, वीटो पावर कितने देशों को दिया गया है याद रखिएगा, पांच देश। कितना देश? पांच देश। इसके लिए मैंने आप लोगों को एक ट्रिक बताया था, शायद ट्रिक आप लोगों को याद होगा। क्या था ट्रिक कि रूस का फेस, क्या याद रखना है भाई, रूस का face, F A C E, बस यही चीज याद रखिए, पांचों देश का नाम हो गया। रूस से रूस हो गया, एफ से फ्रांस हो गया, ए से अमेरिका हो गया, सी से चाइना हो गया, और ई से आपका क्या होगा भाई, तो ई से हो गया आपका इंग्लैंड। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, याद रहेगा। तो ये हुआ पांच देश जिसके पास क्या है, वीटो पावर है। आगे बढ़ते हैं, आगे चलिए अगले क्वेश्चन को चलते हैं और अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर मार्शल योजना, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मार्शल योजना क्या है और इसका उद्देश्य क्या है, ये दो चीज लिखना है। तो मार्शल योजना देखो भाई कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अमेरिका ने यूरोप की अर्थव्यवस्था के पुनर्गठन के लिए महत्वपूर्ण सहायता की। इसे मार्शल योजना के नाम से जाना जाता है। यह योजना अमेरिकी विदेश मंत्री मार्शल के नाम से प्रसिद्ध है। कोई बात नहीं भाई, मार्शल योजना में क्या होता है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद क्या होता है, अमेरिका ने यूरोप की अर्थव्यवस्था के पुनर्गठन के लिए एक मतलब यहाँ पर योजना बनाया था, एक प्लान बनाया था, इसी को बोला जाता है मार्शल योजना। एक आदमी है जो अमेरिकी विदेशी मंत्री है जिनका नाम है मार्शल, इसी के नाम से इस योजना का नाम मार्शल योजना रखा गया था। इसके उद्देश्य को देख लेते हैं भाई, इसका उद्देश्य एक्चुअल में था क्या। देखो भाई इसका उद्देश्य क्या है। इसका उद्देश्य है कि संयुक्त राज्य सरकार का मुख्य उद्देश्य युद्धग्रस्त क्षेत्रों का पुनर्निर्माण करना, जो भी मतलब युद्ध के कारण जो भी क्षेत्र मतलब तहस नहस हो गया है उसको अच्छी तरीके से बनाना, उद्योग का आधुनिकीकरण करना, उद्योग का आधुनिकीकरण करा जाएगा, यूरोपीय अर्थव्यवस्था में सुधार करना और सोवियत संघ के साथ साथ साम्यवाद के प्रभाव को रोकना। ठीक है, यहाँ पर जो साम्यवाद और समाजवादी या फिर जो साम्यवादी जो प्रचार प्रसार जो हो रहा था उसको रोकना। 1948 के आर्थिक सुधार अधिनियम या मार्शल योजना पर राष्ट्रपति ट्रूमैन द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे। वेरी इंपॉर्टेंट चीज है भाई, ये पूछा जाता है कभी कभार, इसलिए चीज को याद रखिए। इसके बाद अगला प्रश्न है कि मोलोटोव योजना का क्या उद्देश्य था। मोलोटोव योजना के बारे में बताना है। देखो मोलोटोव योजना यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका आंसर कि अमेरिकी विदेश सचिव मार्शल की योजना के खिलाफ में सोवियत विदेश, विदेश मंत्री मोलोटोव ने एक योजना बनाई जिसे मोलोटोव योजना कहते हैं। इस योजना के तहत पूर्वी यूरोप के देशों को वित्तीय सहायता देकर उनका आर्थिक पुनर्गठन किया जाए। भाई इस योजना के तहत यही उद्देश्य था कि जो पूर्वी यूरोप के जो भी देश थे उनको वित्तीय सहायता देकर, यानी कि पैसा वगैरह देके उनका जो आर्थिक स्थिति है उसका पुनर्गठन करा जाए, ये था इसका मेन मकसद। इसके बाद थोड़ा हम लोग आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देख लो भाई क्या है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि उन दो राष्ट्रों के नाम लिखिए जिनकी प्रतिद्वंदिता शीत युद्ध का कारण बनी, या फिर शीत युद्ध के लिए कौन दो महाशक्तिशाली राष्ट्र उत्तरदायी थे। तो एक संयुक्त राज्य अमेरिका हो जाएगा और एक हमारा सोवियत संघ हो जाएगा, तो ये दो देश हो जाएगा।
सोवियत संघ कितने गणराज्यों से मिलकर बना था? तो भाई पंद्रह गणराज्यों से मिलकर बना था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद थोड़ा आगे चलते हैं कि शीत युद्धकालीन किसी एक अमेरिकी राष्ट्रपति का नाम तथा इसी काल के किसी एक सोवियत राष्ट्रपति का नाम लिखिए। तो जॉन एफ कैनेडी और यहाँ पर मिखाइल गोर्बाचेव, दो लिख दीजिए बस आपका काम और बेड़ा पार। शीत युद्ध कब शुरू हुआ था? तो शीत युद्ध 1945 में शुरू हुआ था। नाटो का पूरा नाम तो उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन। नाटो के किन्हीं चार सदस्य, सदस्य देशों का नाम लिखिए तो अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, इटली, ये सब क्या है, नाटो के सदस्य देश है। शीत युद्ध काल में पश्चिमी और पूर्वी सैनिक गठबंधन के क्या क्या नाम थे? तो भाई पश्चिमी सैनिक गठबंधन, ध्यान से सुनना बात को, देखिए पश्चिमी, पश्चिमी सैनिक गठबंधन जो था ये हमारा अमेरिका वाला था। किसका था? अमेरिका वाला था। और अमेरिका ने सीटो, सेंटो और नाटो का स्थापना किया था। और जो पूर्वी सैनिक गठबंधन था यह हमारा सोवियत संघ था। किसका था? सोवियत संघ का। और सोवियत संघ ने मात्र और मात्र एकमात्र केवल और केवल वार्सा पैक्ट या फिर वार्सा संधि का स्थापना किया था। तो ये हो जाएगा इसका आंसर। थोड़ा आगे चलते हैं, आगे आते हैं, थोड़ा आगे देखिए। इसके बाद जो हमारा अगला जो प्रश्न है क्या कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन किस वर्ष स्थापित हुआ था, इसकी प्राथमिक सदस्य संख्या क्या थी। यानी यहाँ पर गुटनिरपेक्ष आंदोलन के बारे में बताना है। गुटनिरपेक्ष आंदोलन से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आता है भाई यही होगा आपका आंसर। अगर Subjective में आए तो बस छाप दीजिए और घर आ जाइए। क्या बोल रहा है देखिए इसका आंसर, ये क्वेश्चन भी आप लोग देख लीजिएगा। देखिए इसका आंसर होगा कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन की औपचारिक स्थापना 1961 में हुई। इसी वर्ष बेलग्रेड में पहला गुटनिरपेक्ष सम्मेलन हुआ जिसमें 25 देशों ने भाग लिया। देखो भाई गुटनिरपेक्ष आंदोलन की जो औपचारिक यानी ऑफिशियल अगर बात करा जाए जो स्थापना हुआ था 1961 में हुआ था। इसी वर्ष बेलग्रेड में पहला गुटनिरपेक्ष सम्मेलन भी हुआ था और इसमें 25 देशों ने भाग लिया था। इस बात का भी आप लोग ध्यान रखिए। अब देखिए आगे यहाँ पर क्या है, आगे कि भारत ने अपना प्रथम नाभिकीय परीक्षण कब और कहाँ किया? तो भारत ने जो यहाँ पर नाभिकीय परीक्षण किया था उन्नीस सौ चौहत्तर में किया था पोखरण, जो कि हमारे राजस्थान में है। ठीक है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन के तीन कर्णधार कौन है? तो एक पंडित जवाहरलाल नेहरू जो कि भारत के हैं, एक नासिर जो कि मिस्र के हैं, एक टीटो जो कि युगोस्लाविया का है। याद रखिएगा। तीसरा विश्व किसे कहते हैं? तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के नव स्वतंत्र राष्ट्र तीसरे विश्व के नाम से जाने गए। इसको भी नोट करिए। सोवियत प्रणाली क्या है भाई देख लो। तो रूस के 1970 की समाजवादी क्रांति के बाद समाजवादी सोवियत गणराज्य की यूएसएसआर का निर्माण हुआ, जिसका उद्देश्य पूंजीवाद और निजी संपत्ति का अंत करके साम्यवाद या समाजवाद पर आधारित समाज की रचना करना था। इसी व्यवस्था को सोवियत प्रणाली कहा गया है। सोवियत प्रणाली देखिए भाई कुछ नहीं है, जो हमारा सोवियत संघ बोलिए या फिर सोवियत गणराज्य बोलिए, जो कि हमारा यूएसएसआर है, इनका मेन मकसद क्या था कि जो पूंजीवाद या फिर निजी संपत्ति का जो अभी ट्रेंड चल रहा है देश में, ये खत्म हो जाना चाहिए और साम्यवाद और समाजवादी का ये जो कंसेप्ट है ये पूरे समाज में फैलना चाहिए। इसी को बोला जाएगा सोवियत प्रणाली।
अगला प्रश्न क्या है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन की विवेचना कीजिए। यहाँ पर प्रश्न पूछा जाएगा कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन पर एक निबंध लिखिए। देखो भाई यहाँ पर हम लोग गुटनिरपेक्ष आंदोलन के बारे में एकदम कंप्लीट जानकारी लेते हैं। ऊपर भी मैंने आप लोगों को जो बताया मतलब दो नंबर तीन नंबर वाला क्वेश्चन के लिए था, लेकिन अभी मैं जो आप लोगों को बताने वाला हूँ फुल डिटेल एक्सप्लेन करेंगे। गुटनिरपेक्ष आंदोलन जिसको हम लोग एन ए एम बोलते हैं कि द नॉन अलाइंड मूवमेंट बोलेंगे, ठीक है, एन ए एम इसको बोला जाएगा भाई। एक एक करके बात करेंगे हर एक पॉइंट्स के ऊपर। देखिए पहला पॉइंट है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन विकासशील और अविकसित देशों का ऐसा समूह था। देखो भाई पहला बात, ठीक है, जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन है वह विकासशील और अविकसित देशों का एक समूह था, ऐसा लिखिए नहीं, यहाँ पर ऐसा जब एक लिख दीजिए ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है, एक समूह था, एक लिखिए ज्यादा पढ़ने में मजा लग रहा है। तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो था भाई ये विकासशील और विकसित देश, विकासशील और अविकसित देशों का एक समूह था। विकासशील और अविकसित, विकसित नहीं अविकसित, याद रखिएगा। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद शीत युद्ध आरंभ हो गया, जिसमें विश्व दो गुटों में बंट गया, पहला अमेरिकी गुट और दूसरा सोवियत संघ गुट, ये आपको पता है। इसी समय गुटनिरपेक्ष देशों का जन्म हुआ। गुटनिरपेक्ष यानी सभी गुटों से अपने को अलग रखना, जो किसी भी गुट में शामिल नहीं हुआ उन्होंने एक अलग गुट बनाया जिसको बोला जाएगा गुटनिरपेक्ष। और ऐसे देश जिनको अभी अभी स्वतंत्रता मिली थी अथवा या फिर विकासशील देश किसी भी गुट में शामिल नहीं होना चाहते थे, इसलिए इन देशों ने गुटनिरपेक्ष की नीति अपनाई, अर्थात वे किसी भी गुट में शामिल हुए बिना अपनी स्वतंत्रता, राजनीतिक और आर्थिक विकास की नीति को अपनाना चाहते थे। ये बात हो गया, मतलब किसी भी गुट में शामिल नहीं होना चाह रहा था। अगला पॉइंट है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन का आरंभ उन्नीस सौ इकसठ में युगोस्लाविया की राजधानी बेलग्रेड में प्रथम गुटनिरपेक्ष सम्मेलन के साथ किया गया था। देखो भाई इसका जो प्रथम जो सम्मेलन हुआ था कहाँ हुआ था, तो युगोस्लाविया की राजधानी बेलग्रेड में हुआ था, उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था, इस बात का भी ध्यान रखिए। उन्नीस सौ इकसठ में प्रथम गुटनिरपेक्ष सम्मेलन युगोस्लाविया की राजधानी बेलग्रेड में हुआ था, जिसमें 25 देशों ने भाग लिया था। देख लो भाई उसमें टोटल उस समय 25 देशों ने भाग लिया था। इसके बाद क्या है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन के संस्थापक, संस्थापक कौन कौन थे देख लो। गुटनिरपेक्ष आंदोलन के संस्थापक तो युगोस्लाविया के जोसेफ ब्रोज टीटो, भारत के जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के गमाल क्या है गमाल अब्दुल नासिर, इंडोनेशिया के सुकर्णो तथा घाना के क्या है क्वामे एनक्रूमा थे। तो ये सब भाई इनके संस्थापक थे। अभी तक 18 गुटनिरपेक्ष सम्मेलन हो चुका है, यानी लगभग अगर देखा जाए तो अभी तक 18 गुटनिरपेक्ष सम्मेलन हो गया है। गुटनिरपेक्ष आंदोलन का पहला सम्मेलन वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में बेलग्रेड, जो कि युगोस्लाविया में है, में आयोजित किया गया था। इस सम्मेलन में दुनिया के 25 देशों ने भाग लिया था। वर्तमान में दुनिया के 120 देश इस समूह के सक्रिय सदस्य हैं। ये बात हो गया। आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं, देख लेते हैं गुटनिरपेक्ष आंदोलन का क्या क्या विशेषता है। पहला क्या है, गुटनिरपेक्षता शीत युद्ध का विरोध करती है। भारत जैसे गुटनिरपेक्ष देश शीत युद्ध को अंतर्राष्ट्रीय शांति को भंग करने वाला तत्व मानते हैं, इसलिए गुटनिरपेक्ष शीत युद्ध शीत युद्ध से दूर रहने की नीति और शीत युद्ध के सभी तनावों को दूर करने का प्रयास करती है। देखिए भाई बोला क्या जाता है कि जो शीत युद्ध हो रहा था ना, जो शीत युद्ध हो रहा था ये पूरा के पूरे मतलब पूरे विश्व के शांति को भंग कर रहे थे, लेकिन ये जो गुटनिरपेक्षता है ये वैसा नहीं कर रहे थे। बस यही चीज यहाँ पर लिखा गया है, इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। ये हो गया पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट की ओर चलते हैं, क्या देखिए यह सभी प्रकार के सैनिक राजनीतिक राजनीतिक सुरक्षा संधियों तथा गठबंधनों का विरोध करने की नीति है। गुटनिरपेक्षता शीत युद्ध के दौरान उत्पन्न नाटो सीटो एवं वार्सा समझौते का विरोध करती है। गुटनिरपेक्षता क्या करता है भाई? जो सीटो सेंटो नाटो, सीटो सेंटो नाटो वार्सा पैक्ट जो बनाया गया था, ये सब का विरोध करता है गुटनिरपेक्षता। गुटनिरपेक्षता स्वतंत्र नीति का पालन करने में विश्वास करती है। उसका मानना है कि कोई भी गुट राष्ट्रीय हितों के लिए हानिकारक है, मतलब कोई सा भी गुट हो लेकिन वह राष्ट्रीय हित कभी भी नहीं करेगा, उसका अहित ही करेगा, तो राष्ट्रीय हित के लिए हानिकारक है। इसलिए भारत हमेशा से अपनी विदेश नीति गुटनिरपेक्षता से आधार, गुटनिरपेक्षता को आधार मानता है। इसलिए भारत जो है गुटनिरपेक्षता को ही आधार मानता है। इसके बाद भाई देखिए अगला पॉइंट क्या है, गुटनिरपेक्षता अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं के प्रति जागरूक रहने तथा उन समस्याओं के समाधान के लिए सहयोग देने की नीति है। गुटनिरपेक्षता क्या करता है, जो भी अंतर्राष्ट्रीय समस्या होता है उसके प्रति जागरूक करेगा, इस समस्या से किस प्रकार से लड़ा जाए, समाधान क्या है, इसके बारे में बताएगा। गुटनिरपेक्षता शांतिपूर्ण तथा आपसी सहयोग की नीति है। देखिए भाई गुटनिरपेक्षता जो है मतलब शांति, शांति अगर बनाए रहेगा, आपसी सहयोग रहेगा तो काम बहुत ही अच्छा होगा। यह शक्ति की किसी भी रूप का खंडन करती है या राष्ट्रों के बीच तनावों एवं संघर्षों को शांतिपूर्ण ढंग से हल करने में विश्वास करती है। ये हो जाएगा। इसके बाद देखिए अगला जो प्रश्न है कितने तरीके से पूछा जा सकता है कि शीत युद्ध के दौरान भारत ने दोनों महाशक्तियों में से आ, किसी के भी साथ गठबंधन क्यों नहीं किया, ये हो गया एक। या फिर भारत ने अपने आप को दोनों महाशक्तियों के गुटों से क्यों अलग रखा, ये हो गया दूसरा बात। या फिर भारत ने गुट निरपेक्षता की नीति क्यों अपनाई। देखो भाई यहाँ पर जैसे सीटो सेंटो नाटो वार्सा पैक्ट बना था, लेकिन भारत ना तो सीटो में गया, ना सेंटो में गया, ना नाटो में गया, ना वार्सा पैक्ट में गया, बल्कि इसने क्या किया, गुट निरपेक्षता का नीति अपनाया। तो क्यों अपनाया इस चीज को बताना है। तो देखो इसका आंसर होगा, शीत युद्ध के दौरान भारत ना तो अमेरिका के गठबंधन में शामिल हुआ और ना ही सोवियत संघ के गठबंधन में शामिल हुआ, जिसके निम्नलिखित कारण है। तो चलिए एक एक करके इसके कारण को देख लेते हैं। देख लो भाई यहाँ पर इसका क्या क्या सही उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहला जो इसका पॉइंट है क्या है कि अगर भारत किसी एक गुट में शामिल हो जाता तो उसे अपनी स्वतंत्र विदेश नीति में अनुचित हस्तक्षेप का शिकार होना पड़ता। मतलब बात यहाँ पर सिंपल है, ध्यान से सुनिए, आप लोगों को हर एक चीज समझ में आ जाएगा। यहाँ पर एक हमारा सोवियत संघ था, एक हमारा अमेरिका था। अगर भारत अमेरिका के साइड में जाता तो सोवियत संघ को गुस्सा लगता, अगर भारत सोवियत संघ के पक्ष में जाता या फिर साइड में जाता तो अमेरिका को गुस्सा लगता। इसलिए ना तो भारत अमेरिका के साइड में गया और ना ही भारत सोवियत संघ के साइड में गया, बल्कि भारत ने एक अलग ही रास्ता चुन लिया जिसको बोला जाएगा गुट निरपेक्षता। इसके बाद देखिए अगला पॉइंट क्या है कि भारत को अपने विकास के लिए दोनों ही महाशक्तियों से सहायता की आवश्यकता थी। यदि वह किसी एक महाशक्ति के साथ गठबंधन कर लेता तो उसे दूसरी महाशक्ति से किसी भी प्रकार की सहायता नहीं मिलती। यानी भारत को दोनों से मतलब मदद चाहिए था। भारत भी एक बड़का हीरो है, ठीक है, मतलब अमेरिका से भी मदद चाहिए था, सोवियत से भी मदद चाहिए था, इसलिए दोनों में से किसी का साथ नहीं दिया। उन्होंने एक अलग रास्ता बनाया, खुद का रास्ता बनाया और खुद चल पड़ा। तो ये हो गया इसका आंसर। आगे चलते हैं, आगे देखिए इसके बाद अगला जो प्रश्न है भाई देख लो, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि शीत युद्ध में भारत की भूमिका की विवेचना करें, भारत का भूमिका इस पर, इसमें किस प्रकार से है, या फिर शीत युद्ध के तनाव को कम करने में भारत ने क्या भूमिका निभाई। तो शीत युद्ध में भारत की भूमिका निम्न प्रकार से है, निम्न प्रकार से है। देख लीजिए यहाँ पर एक एक करके बात करते हैं कि भारत का यहाँ पर क्या क्या भूमिका है। सबसे पहला पॉइंट देखिए क्या है कि भारत ने 1946 में ही स्पष्ट कर दिया था कि वह किसी भी महाशक्ति के सैनिक गठबंधन का सदस्य नहीं बनेगा। सबसे पहला बात बोल दिया कि ना तो मैं सोवियत संघ का पक्ष लूंगा और ना ही मैं अमेरिका का पक्ष लूंगा, बल्कि मैं तो गुट निरपेक्षता के रास्ते पे चलूंगा। दूसरा पॉइंट कि भारत ने यह विचार प्रकट किया, किया कि सैनिक गठबंधन युद्धों का कारण बनते जा रहे हैं जो विश्व शांति के लिए खतरा बनते हैं। यहाँ पर बोला क्या गया, देखिए जो भी सैनिक गुट बन रहे हैं, चाहे सीटो हो, सेंटो हो, नाटो हो, वार्सा पैक्ट हो, कोई सा भी हो, ये क्या कर रहे हैं भाई, ये विश्व में अशांति फैला रहे हैं, ये विश्व शांति के लिए खतरा है, ये चीज यहाँ पर बोला गया है। इसके बाद देखो अगला जो पॉइंट है क्या है कि भारत दोनों महाशक्तियों के किसी गुट में शामिल ना होकर गुट निरपेक्षता की नीति अपनाई, जो अभी मैंने आप लोगों को बताया। देखिए वही सब चीजें, वही सब चीजें बार बार रिपीट हो रहा है, कोई जरूरी नहीं है कि एक क्वेश्चन का आंसर एक ही होगा, मतलब एक क्वेश्चन का जो आंसर होगा आप इसमें भी चिपका सकते हैं उस आंसर को, दूसरे क्वेश्चन में भी चिपका सकते हैं, इस प्रकार से आप कर सकते हैं भाई, आर्ट्स है, होता है ऐसे, बात समझिए, कॉपी पेस्ट करिएगा। इसके बाद देखिए क्या है कि भारत केवल स्वयं की गुटनिरपेक्षता की नीति को नहीं अपनाया, बल्कि अन्य देशों को भी इस नीति को अपनाने की प्रेरणा दी। तो भाई जो गुटनिरपेक्षता का जो नीति है किसने किसने अपनाया था, मैंने आप लोगों को बताया था कि जो देश अभी विकास नहीं किया था, मतलब अविकसित देश, और जो मतलब जो एक तो अविकसित देश इसको ये किया था, और वैसे देश जिनको अभी अभी स्वतंत्रता मिला था वैसे देश भी गुटनिरपेक्षता की नीति को अपनाया, उसमें शामिल हुआ था। भारत ने गुटनिरपेक्षता की नीति का केवल प्रचार नहीं किया, बल्कि कुछ नेताओं के साथ मिलकर इसे एक आंदोलन का रूप दिया। ठीक है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन के जन्म और विकास में भारत की अहम भूमिका रही है। ये जो गुटनिरपेक्षता का जो आंदोलन है इसमें भारत का एक बहुत बड़ा रोल है इस चीज को करने में। भारत ने यह भी स्पष्ट किया कि विश्व की राजनीति केवल दो महाशक्तियों के इर्द गिर्द नहीं घूमती, अन्य देशों को भी विश्वव्यापी समस्याओं का स्वतंत्रतापूर्वक विचार करने, अपना मत प्रकट करने और उनके समाधान में योगदान देने की क्षमता तथा अधिकार है। ये बात इन्होंने बोला। भारत ने दोनों महाशक्ति के साथ मित्र वाला संबंध बनाए रखने की नीति अपनाई और दूसरे देशों को भी इसके लिए प्रेरित किया। भारत तो सबसे पहला बात यहाँ पर सोवियत संघ और अमेरिका दोनों से मित्रता पूर्वक मतलब पेश आया, दोनों से मित्र वाला संबंध रखा और दूसरे देशों को भी बोला कि भाई झगड़ो मत, ठीक है, सोवियत संघ भी, सोवियत संघ से भी मतलब मित्र बनाए रखो और अमेरिका से भी मित्रता बनाए रखो। अगला पॉइंट, भारत ने अन्य देशों को अपने विवाद शांतिपूर्ण तरीकों आपसी बातचीत के द्वारा सुलझाने के लिए प्रेरित किया, जिससे कि आपसी तनाव कम हो और बंधुत्व की भावना का विकास हो। बोला कि मान के चलिए किसी भी प्रकार का कोई दो देश में विवाद हो जाता है तो भाई उसको शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाओ, बातचीत करके सुलझाओ, अब ये नहीं कि लड़ाई झगड़ा यहाँ पर मत करना शुरू कर दो, ये बात यहाँ पर बोला गया।
अगला जो पॉइंट है क्या कि भारत ने ऐसे देशों को जो किसी भी गुट से संबंधित नहीं थे उसे अपने क्षेत्रीय संगठनों का निर्माण करने की प्रेरणा दी। मतलब बोला कि चलो भाई तुम लोग किसी भी गुट में शामिल नहीं हो तो तुम लोग क्या करो, क्षेत्रीय संगठन बनाओ, क्षेत्रीय संगठन का निर्माण करो। भारत ने निसशक्तिकरण के लिए भी किए जा रहे प्रयत्न में सक्रिय भागीदारी की और इस संबंध में उन्नीस सौ पचासी में छह राष्ट्रों का सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित किया जा, किया गया था। ठीक है, तो भाई ये सब हो जाएगा, नोट कर लीजिए। इसके बाद देखिए ये क्वेश्चन का आंसर हमारा यहीं पर खत्म हो जाता है। इसके बाद हम लोग कुछ जो सैन्य संगठन है, अमेरिका वाला और सोवियत संघ वाला, एक एक करके डिस्कस करते हैं। बात करें यहाँ पर नाटो का, नाटो का स्थापना उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। फिर सीटो है, इसका स्थापना उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। एक है सेंटो, इसका स्थापना उन्नीस सौ पचपन को हुआ था। यहाँ पर भाई एक एक करके बात कर लेते हैं, सब कुछ समझ में आ जाएगा आप लोगों को। बगदाद संधि की स्थापना, बगदाद संधि की स्थापना उन्नीस सौ पचपन में की गई। बगदाद संधि में ब्रिटेन, तुर्की, ईरान, इराक और पाकिस्तान थे, लेकिन उन्नीस सौ उनसठ में इराक के बाहर जाने से इसका नाम सेंटो हो गया। देखो भाई किसी किसी बच्चे को कंफ्यूजन हो सकता है, सेंटो का ही पहले नाम क्या था, बगदाद संधि था, और बगदाद संधि का स्थापना उन्नीस सौ पचपन को किया गया था। बगदाद संधि में हमारा ब्रिटेन, तुर्की, ईरान, इराक और पाकिस्तान था। जब इराक इससे बाहर चला जाता है तब बगदाद संधि का नाम बदलकर सेंटो क्या कर दिया जाता है। ठीक है, क्या कर दिया जाता है, सेंटो कर दिया जाता है। इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। इसके बाद थोड़ा आगे चलते हैं, आगे देखिए सोवियत संघ का सैन्य संगठन जो है क्या है, वार्सा संधि बोलिए फिर वार्सा पैक्ट बोलिए, इसका स्थापना उन्नीस सौ पचपन को हुआ था। एक एक करके डिस्कस करते हैं क्या है क्या नहीं है, मुख्यालय, देश, ए टू जेड हर एक चीज। देखो भाई पहले बात करते हैं नाटो के बारे में, जो इसका स्थापना उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। तो पश्चिमी गठबंधन अर्थात अमेरिकी गुट ने अपने आप को एक संगठन का रूप दे दिया जिसे नाटो कहा जाता है। इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स में है जो कि बेल्जियम में है। ब्रुसेल्स क्या है, बेल्जियम की राजधानी है। इसमें तीस देश इसके सदस्य है। भारत नाटो का सदस्य नहीं है। नाटो की स्थापना चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को अमेरिका के वाशिंगटन में किया गया। उस समय इसमें बारह सदस्य थे। देखिए ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जिस समय नाटो का स्थापना हुआ था उस समय उसमें कितने सदस्य थे, तो बारह उस टाइम उसमें सदस्य थे। ठीक है, और अभी इसमें टोटल लगभग तीस सदस्य है। इसके बाद देखो भाई आगे कि फ्रांस ने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया और इसका उद्देश्य क्या क्या इस चीज को देखो। इस संगठन का मुख्य उद्देश्य यह था कि यदि पश्चिमी गठबंधन के किसी एक देश पर हमला होता है तो इस हमले को संगठन में शामिल सभी देश अपने ऊपर हमला मानेंगे और नाटो में शामिल रह शामिल हर देश एक दूसरे की मदद करेंगे और मिलकर मुकाबला करेंगे। देखो यहाँ पर क्या बोला गया कि नाटो में जो भी देश शामिल रहेगा, नाटो में जो भी देश शामिल रहेगा, अगर किसी भी एक देश के ऊपर अगर हमला होता है तो यहाँ पर क्या होगा भाई, सारा का सारा देश जो नाटो में उपस्थित है, जो नाटो में शामिल है, सब देश क्या बोलेंगे कि ये जो हमला हुआ है हमारे ऊपर ही हुआ है और चलो हम लोग मिलकर इसका डटकर सामना करेंगे, मुकाबला करेंगे, लड़ेंगे। ये बात यहाँ पर पहला बोला गया।
पश्चिमी यूरोप के देशों में एकता एकता बनाए रखना, ठीक है, मतलब इसका मकसद क्या था कि पश्चिमी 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 यूरोप के जो भी देश है उसमें क्या करेगा, एकता बनाए रखेगा। आतंकवाद को किसी भी रूप में स्वीकार नहीं करना, आतंकवाद को स्वीकार नहीं करेगा। सोवियत संघ के प्रसार को रो, रोकना और साम्यवाद के प्रसार को भी रोकना। यहाँ पर सोवियत संघ के प्रसार को भी रोकेगा और साम्यवाद के प्रसार को भी रोकेगा। फिर है हमारा वार्सा संधि। तो नाटो के जवाब में सोवियत संघ के नेतृत्व में पूर्वी यूरोप के देशों के गठबंधन ने सन उन्नीस सौ पचपन में वार्सा संधि की स्थापना की। देखो भाई, जब अमेरिका ने नाटो बनाया, सोवियत संघ भी कहाँ चुप रहने वाला, तुम नाटो बनाएगा तो हम बना देंगे वार्सा पैक्ट, तो इसने बना दिया वार्सा पैक्ट, यानी वार्सा संधि बना दिया। बात समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर क्या हुआ देखिए भाई, जब नाटो का निर्माण किया किसने, अमेरिका ने जब नाटो का निर्माण किया तब वार्सा संधि का निर्माण कर देता सोवियत संघ। तो नाटो के जवाब में सोवियत संघ के नेतृत्व में पूर्वी यूरोप के देशों के गठबंधन ने सन उन्नीस सौ पचपन में वार्सा संधि की स्थापना की। इसका स्थापना चौदह मई उन्नीस सौ पचपन को हुआ था। इसका मुख्यालय मास्को में है जो कि रूस में है। सदस्य देश है कि सोवियत संघ, पोलैंड, पूर्वी जर्मनी, चेकोस्लोवाकिया, हंगरी, रोमानिया और बुल्गारिया, ये सब हो जाएगा, सब लोग नोट करिए। इसका उद्देश्य क्या था भाई, तो नाटो में शामिल देशों का मुकाबला करना। जो भी देश नाटो में शामिल है उसका मुकाबला करेंगे, लेकिन ये ज्यादा चलता नहीं है, विघटन हो जाता है, मतलब खत्म हो जाता है। एक जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को ये खत्म हो जाता है, राम नाम सत्य हो जाता है वार्सा संधि का। इसके बाद है सीटो सेंटो। तो भाई अभी देखो, अभी सीटो सेंटो नहीं है, ठीक है, सीटो सेंटो अभी नहीं है, याद रखिएगा। सीटो के बारे में देखिए, सीटो का स्थापना यहाँ पर आठ सितंबर उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। इसका उद्देश्य साम्यवादियों की विस्तार नीति से दक्षिण पूर्व एशिया की रक्षा करना। इसका मुख्यालय बैंकॉक जो कि थाईलैंड में है, ठीक है, मतलब यहाँ पर इसका जो मुख्यालय है भाई कहाँ है, इसका मुख्यालय हमारा बैंकॉक में है, थाईलैंड में है, याद रखिएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, इसके सदस्य देख, सदस्य देश क्या क्या देखिए, तो Australia, France, New Zealand, Pakistan, Philippines, Thailand, UK यानी कि यूनाइटेड किंगडम या इंग्लैंड बोल सकते हैं, अमेरिका यानी कि यूएसए इसके सदस्य देश है। उन्नीस सौ बहत्तर में पाकिस्तान ने सीटो से अपना नाम वापस ले लिया। उन्नीस सौ बहत्तर में क्या होता है, पाकिस्तान सीटो से अपना नाम वापस ले लेता है। उन्नीस सौ पचहत्तर में फ्रांस ने वित्तीय सहायता बंद कर दी। उन्नीस सौ पचहत्तर में फ्रांस पैसा वगैरह देना बंद कर दिया। तीस जून उन्नीस सौ सतहत्तर को सीटो भंग हो गई, यानी कि खत्म हो गया, राम नाम सत्य हो गया। सेंटो देखिए, तो इस संगठन को मध्य पूर्व संधि संगठन यानी कि मेटो या बगदाद संधि के नाम से भी जाना जाता है। देखो भाई ध्यान से सुनो, सेंटो को मेटो के नाम से भी जाना जाता है। इसका स्थापना चौबीस फरवरी उन्नीस सौ पचपन को हुआ था। नोट, उन्नीस सौ पचपन में देखो भाई बगदाद संधि हुआ था या फिर बगदाद समझौता हुआ था, इस पर हस्ताक्षर हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा इस बात का आप लोग। सदस्य क्या है, सदस्य देश तो इराक, ईरान, तुर्की, पाकिस्तान, यूनाइटेड किंगडम, ये सब। इसका मुख्यालय अंकारा में है। इसका उद्देश्य क्या है, तो साम्यवाद के प्रभाव को रोकना। अब देखो भाई यहाँ पर क्या होता है, तो उन्नीस सौ उनसठ में क्या होता है, इराक ने इराक इराक में बगदाद संधि से इस्तीफा दे दिया। इराक लिखिए, ने लिखिएगा, ठीक है, इराक ने बगदाद संधि से इस्तीफा दे दिया। जब इराक बगदाद संधि से इस्तीफा दे दिया तब इसका नाम सेंटो रखा गया। इसका जो विघटन हुआ सोलह मार्च उन्नीस सौ को हुआ है। देखिए मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ, इस दो डेट में कंफ्यूजन हो सकता है, उन्नीस सौ पचपन और उन्नीस सौ उनसठ में, याद रखिएगा। 1955 में हमारा बगदाद संधि पर हस्ताक्षर होता है, यानी कि बगदाद संधि जिसको हम लोग आगे हम लोग इसको सेंटो बोलेंगे, इसका स्थापना हुआ था, ठीक है, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। उन्नीस सौ उनसठ में क्या होता है, बगदाद संधि से इराक इस्तीफा ले लेता है और इसका नाम बदलकर सेंटो कर दिया जाता है। तो सेंटो यहाँ पर आप लोग उन्नीस सौ उनसठ भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है, बात क्लियर हो गया। चलिए भाई, अगर यहाँ पर बगदाद संधि के अकॉर्डिंग अगर देखेंगे तो 1955 हो जाएगा, और अगर हम लोग यहाँ पर इराक के अकॉर्डिंग देखेंगे तो उन्नीस सौ उनसठ हो जाएगा। लेकिन आप लोग किसको मारिएगा, ठीक, तो 1955 को ही मारिएगा। किसको मारिएगा, 1955। देखिए मैंने आप लोगों को यहाँ पर भी जो बताया ना, एक सेकंड में आपको दिखा देता हूँ, देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पर भी जो मैंने आप लोगों को बताया, तो यहाँ पर भी आप लोगों को क्या करना है, 1955 पे ही मारना है। देखो सेंटो में क्या 1955 है, मतलब यहाँ पर भी हम लोग क्या करेंगे, 1955 पे ही ठीक करेंगे, आपको घबराना नहीं है, अच्छे तरीके से ठीक करना है। तो चलो भाई आगे चलते हैं। ये तो हो गया, विघटन हो गया। क्यूबा मिसाइल संकट वेरी इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ बासठ में क्यूबा मिसाइल संकट हुआ था, याद रखिए। इसके नेता कौन कौन थे, तो एक क्यूबा के फिदेल कास्त्रो थे, सोवियत संघ के निकिता ख्रुश्चेव थे और अमेरिका के जॉन एफ केनेडी थे। ये तीन नाम याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट। आगे चलिए, क्यूबा एक छोटा सा द्वीपीय देश है जो अमेरिका से सटा हुआ है। देखो भाई, क्यूबा जो देश है ना, कहाँ किससे सटा हुआ है, अमेरिका से सटा हुआ है। मान के चलिए ये मेरा घर हो गया, ये मेरा पड़ोसी का घर हो गया, और ये जो मेरा पड़ोसी है ना, इसका देखिए इसका घर और मेरा घर सटा हुआ है, लेकिन ये मेरा पड़ोसी जो है ये मेरा साथ नहीं दे रहा है, बल्कि किसी दूसरे का साथ दे रहा है जो बहुत ही दूर है, जो बहुत ही दूर है उसका साथ दे रहा है। वही सब चीज यहाँ पर होगा, देखिए ध्यान से। क्या, क्या क्यूबा एक छोटा सा द्वीपीय देश है जो अमेरिका से सटा हुआ है? यह नजदीक तो अमेरिका के है, लेकिन क्यूबा का जुड़ाव सोवियत संघ के साथ था, ठीक है। यानी बात यहाँ पर क्या बोल रही है, जो क्यूबा था ना भाई, क्यूबा जो जगह है वो मतलब किससे सटा था, अमेरिका से सटा था, लेकिन अमेरिका से उसको उतना मतलब नहीं था, बल्कि उनका जो भी लगाव था, जो भी जुड़ाव था, किससे था, सोवियत संघ से था। सोवियत संघ क्यूबा को कूटनीति एवं वित्तीय सहायता देता था, प्लान वगैरह देता था, पैसा वगैरह देता था। क्यूबा का जुड़ाव सोवियत संघ से था, इसलिए सोवियत संघ के नेता निकिता ख्रुश्चेव ने यह तय किया कि क्यूबा को रूस के सैनिक अड्डों के रूप में बदल देगा और उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में ऐसा कर दिया। देखो भाई, यहाँ पर ये जो क्यूबा है ये तो सटा हुआ था अमेरिका से, ठीक है, लेकिन इसका जो जुड़ाव था किससे था, जो लगाव था किससे था, सोवियत संघ से था। तो जो नेता यहाँ पर थे निकिता ख्रुश्चेव, इन्होंने सोचा कि चलो भाई क्यों ना जो क्यूबा है वहां पर हम लोग अपना रूस का क्या करेंगे, छोटा छोटा सैनिक अड्डा बना देंगे। तो उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में ऐसा कर दिया। उन्नीस सौ बासठ में निकिता ख्रुश्चेव ने क्यूबा में अपनी परमाणु परमाणु मिसाइलें स्थापित कर दी, परमाणु मिसाइल भी स्थापित कर देता है। इस प्रकार के हथियार के तैनात के बाद अमेरिकी अमेरिका नजदीकी निशाने पर आ चुका था और अब सोवियत संघ अमेरिका के लगभग दोगुने से ज्यादा ठिकानों पर नुकसान पहुंचा सकता था। अमेरिका को इस बात की खबर तीन हफ्ते बाद लगी, जिसके चलते अमेरिका के नेता जॉन एफ केनेडी ऐसा कुछ भी करने से डर रहे थे जिसमें दोनों देशों के बीच युद्ध शुरू हो जाए। तो ये सब नोट करिएगा, वेरी वेरी इजी पॉइंट है।
इसके बाद है कि अमेरिकी राष्ट्रपति कैनेडी ने सैनिकों को आदेश दिया कि अमेरिकी जंगी बेड़ों को आगे कर क्यूबा की तरफ जाने वाले सोवियत जहाजों को रोक दिया जाए। भाई अगर आप लोग केजीएफ मूवी देखे होंगे जिसमें हमारा सलाम रॉकी भाई है, तो बस वैसे ही कहानी यहाँ पर है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर भी क्या हो रहा है, यहाँ पर भी जहाज हमारा वापस जा रहा है जिस प्रकार से केजीएफ मूवी में गया था। इसके बाद क्या कि ऐसा करके अमेरिका सोवियत संघ को क्या है मामले के प्रति अपनी गंभीरता की चेतावनी देना चाहता था। ऐसी स्थिति में यह लगा कि युद्ध होकर रहेगा, इसी को क्यूबा मिसाइल संकट कहते हैं। ये सब आप लोग नोट कर लीजिए। ये हो गया हमारा क्यूबा मिसाइल संकट। आगे चलिए अगला प्रश्न क्या है कि भारत और सोवियत संघ के संबंध पर निबंध लिखिए, या फिर भारत और रूस के संबंध पर निबंध लिखिए। भारत और रूस के बीच का कैसा संबंध है ये चीज आपको बताना है। तो देखो भाई ध्यान से, वेरी इंपॉर्टेंट है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद विश्व दो गुटों में बंट गया। ये दो गुट संयुक्त राज्य अमेरिका एवं सोवियत संघ के थे। भारत न तो संयुक्त राज्य अमेरिका के गुट में शामिल हुआ और न ही सोवियत संघ के गुट में शामिल हुआ, बल्कि भारत ने गुटनिरपेक्षता की नीति अपनाई। संयुक्त राज्य अमेरिका भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति के खिलाफ था, परंतु भारत के गुटनिरपेक्ष होने के बावजूद सोवियत संघ से इसके संबंध काफी मधुर एवं घनिष्ठ रहे। यहाँ पर बात क्या बोला जाए, देखिए अमेरिका, देखिए भाई भले यहाँ अभी दोस्ती है, प्यार है, बट अमेरिका से हम लोगों का वैसा भी लगाव नहीं है, क्योंकि अमेरिका उतना अच्छा कंट्री नहीं है जिस प्रकार से दिखता है, ठीक है। तो भाई यहाँ पर जो भारत था ना तो सोवियत संघ के पक्ष में गया, ना ही अमेरिका के पक्ष में गया, बल्कि उन्होंने क्या किया, गुटनिरपेक्षता की नीति अपनाई। अब यहाँ पे देखो इसका संबंध, संबंध क्या क्या है। पहला देखो, उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाक युद्ध के बाद रूस ने दोनों देशों के साथ ताशकंद समझौता करवाया। जब उन्नीस सौ पैंसठ में भारत और पाकिस्तान के बीच लड़ाई होता है तो भाई यहाँ पर रूस क्या करते हैं, आके ताशकंद समझौता दोनों के बीच करवा देता है। अगस्त उन्नीस सौ इकहत्तर में दोनों देशों ने शांति, मित्रता एवं सहयोग संबंधी समझौते पर हस्ताक्षर किए। इसके फलस्वरूप भारत को उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाक युद्ध में काफी सहायता मिली। ये बात हो गया एक। अगला पॉइंट है, उन्नीस सौ उनासी में जब रूस ने अफगानिस्तान पर हमला किया तब भी भारत एक मित्र देश होने के नाते सोवियत रूस के समर्थन में खड़ा नजर आया। इसको भी नोट करिए। उन्नीस सौ तिरानवे में जब रूस के तत्कालीन राष्ट्रपति भारत की यात्रा पर आए तो उन्होंने उन्नीस सौ इकहत्तर में हुए भारत सोवियत रूस समझौते का नवीनीकरण किया, मतलब उसको और अच्छे तरीके से किया। फिफ्थ नंबर पॉइंट, उन्नीस सौ चौरानवे में तत्कालीन प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव रूस की यात्रा पर गए एवं दोनों देशों के आपसी सहयोग को मजबूत करने के लिए मास्को घोषणा पत्र पर रूसी राष्ट्रपति येल्त्सिन के साथ हस्ताक्षर किए। ये येल्त्सिन के साथ हस्ताक्षर भी करते हैं। अगला पॉइंट है सिक्स नंबर की मार्च उन्नीस सौ पचपन में दोनों देशों ने हथियारों और गैर कानूनी व्यापार और नशीले पदार्थों को रोकने संबंधी समझौते पर हस्ताक्षर किए। ये लिखिए आप लोग, वेरी वेरी देखिए इजी पॉइंट है भाई, एक बार में आपको समझ में आ जाएगा। आगे सातवां नंबर में कि सोवियत संघ ने भिलाई, बोकारो और विशाखापट्टनम के इस्पात कारखानों तथा भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स जैसे मशीनी संयंत्रों के लिए आर्थिक और तकनीकी सहायता दी है। यहाँ पर ये सब जो चीज़ है, भिलाई, बोकारो, विशाखापट्टनम का ये सब जो इस्पात कारखाना है, जो हमारा भारत के हेवी इलेक्ट्रिकल्स जो मशीनें हैं, इन लोगों को आर्थिक और तकनीकी सहायता भी ये दिया करते हैं। भारत में जब विदेशी मुद्रा की कमी हुई तब सोवियत संघ ने रुपये को माध्यम बनाकर भारत के साथ व्यापार किया। ये हो जाएगा एक यहाँ पर।
आ, ये हो गया, ठीक है। सोवियत संघ ने कश्मीर मामले पर संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत का समर्थन दिया। जब जो कश्मीर का जो मुद्दा था, जब ये यूएनए में उठा था, इनके सोवियत संघ में जब उठा था, तो उस समय भी क्या करता है यहाँ पर संयुक्त राज्य अमेरिका जो है वह भारत का ही साथ देता है। अगला पॉइंट, भारत को सोवियत संघ ने ऐसे वक्त में सैन्य टेक्नोलॉजी दिया जब शायद ही कोई अन्य देश अपनी सैन्य टेक्नोलॉजी भारत को देने के लिए तैयार था। ये हो गया एक बात। हिंदी फिल्म और भारतीय संस्कृति सोवियत संघ में लोकप्रिय थे। बड़ी संख्या में भारतीय लेखक और कलाकारों ने सोवियत संघ की यात्रा की। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो, जहां पर मैंने फर्स्ट चैप्टर का complete very very important subjective question कराया। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।